दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनने वाले नए और सार्थक शब्द को समास कहा जाता है। समास का मतलब होता है संक्षिप्तीकरण होना, यानी किसी भी शब्दों का संक्षिप्त रूप जो होता है उसे समास कह सकते। सामासिक शब्दों को विभक्ति सहित अलग अलग कर दिया जाता है तो इसे विग्रह कहा जाता है। क्योंकि समास का विग्रह हो रहा है तो इसे समास विग्रह कह सकते हैं। और आज हम इस वीडियो में आजीवन का समास विग्रह और आजीवन में कौन सा समास होता है के बारे में जानेंगे। तो प्यारे साथियों, वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि यहाँ पर अच्छा ज्ञान मिलने वाला है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आजीवन सामासिक शब्द का समास विग्रह क्या होता है। दोस्तों, आजीवन का समास विग्रह जीवन पर्यंत होता है, यानी जब आजीवन का समास विग्रह किया जाता है तो जीवन पर्यंत बनता है। अब हम जान लेते हैं कि आजीवन शब्द में कौन सा समास होता है, तो आइए जान लेते हैं। दोस्तों, आजीवन में अव्ययी भाव समास होता है। हमें कैसे पता चलेगा कि आजीवन में अव्ययी भाव समास है? तो दोस्तों, अव्ययी भाव को समझने के लिए या अव्ययी समास की पहचान करने के लिए आपको इसकी परिभाषा आनी अति आवश्यक है। तो आइए जान लेते हैं अव्ययी भाव समास किसे कहते हैं। अव्ययी भाव समास में प्रथम पद या पहला पद प्रधान होता है। अगर पहला पद अनु, नी, पर, प्रति, यथा, आ, बे आदि से शुरू होता है तो वह अव्ययी भाव समास होता है। अगर किसी शब्द की दो बार पुनरावृत्ति होती है तो वह अव्ययी भाव समास होगा, जैसे बार बार, दिन दिन। पहला पद या पूरा पद अव्ययी होता है, पूरा का पूरा पद क्रिया विशेषण पाया जाता है तो वह अव्ययी भाव समास होता है। जैसे कि आपको बताया गया कि किसी भी शब्द में अगर अनु, नी, भर, प्रति, यथा, आ, बे आदि आते हैं तो वह अव्ययी भाव समास होता है। अव्ययी भाव समास के कुछ ऐसे उदाहरणों के बारे में बात कर लेते हैं जो अनेक बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो ऐसे उदाहरण हैं प्रतिदिन यानी प्रत्येक दिन, यथाशक्ति यानी यथाशक्ति का समास विग्रह होता है शक्ति के अनुसार, दिन दिन यानी दिन दिन का समास विग्रह होता है हर दिन, रातों रात यानी रातों रात का समास विग्रह होता है रात ही रात में, प्रतिवर्ष यानी प्रतिवर्ष का समास विग्रह होता है प्रत्येक वर्ष, एकाएक यानी एकाएक का समास विग्रह होता है एक के बाद एक, दानार्थ यानी दानार्थ का समास विग्रह होता है दान के लिए, बेशक बेशक का समास विग्रह होता है बिना संदेह, निडर निडर का समास विग्रह होता है बिना डरे, आजीवन, आजीवन का समास विग्रह होता है जीवन पर्यंत। बेवजह, बेवजह का समास विग्रह होता है बिना वजह के। प्रतिक्षण, प्रतिक्षण का समास विग्रह होता है हर क्षण। इस तरह से दोस्तों आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि आजीवन का समास विग्रह जीवन पर्यंत होता है और आजीवन में समास अव्ययी भाव समास होता है। अतः हम आशा करते हैं कि आपको आजीवन का समास विग्रह समझ में आया होगा। अगर आपका किसी भी तरह का प्रश्न हो तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, क्योंकि हम सभी विद्यार्थियों को उनके प्रश्न का उत्तर देते रहते हैं। और अंत में आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि ऐसा ही अध्ययन हम यहाँ पर करवाते रहते हैं।